बुंदेलखंड नामक क्षेत्र निम्नलिखित किस सीमा के अंतर्गत आता है? तो बुंदेलखंड आपका बी नंबर होगा। क्लियर आ रही है भाई, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर आपका होगा उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, विकल्प नंबर आपका बी नंबर राइट आंसर आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश राज्य का कौन सा जिला नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? देखिए सारे के सारे प्रश्न आपके यूपी ट्रिपल एस सी के पूछे हुए एग्जाम के सवाल हैं और यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा। पूजा भी हमारी भी देखिए जुड़ चुकी है और देखिए यहाँ पर राइट आंसर देना क्या होगा, उत्तर प्रदेश राज्य का कौन सा जिला नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है। सेकेंड नंबर का देखिए जवाब देना है सीतापुर, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है सीतापुर। सीतापुर क्या होगा, राइट आंसर आपका होगा। पीलीभीत, श्रावस्ती, महाराजगंज, ये सब की सब करता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा। देखिए उत्तर प्रदेश के आपके सात जिले हैं, सात जिले हैं जो आपके नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। सिद्धार्थनगर आपके सात जिले हैं जो नेपाल के साथ साझा करते हैं, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, श्रावस्ती, महाराजगंज, बहराइच, लखीमपुर और पीलीभीत। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है? देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तीन का जवाब देना है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है? बलिया, बिल्कुल सही जवाब है, बलिया होगा, राइट आंसर आपका होगा। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस शहर में राजकीय कला एवं शिल्प महाविद्यालय government college of arts and crafts स्थित है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है क्वेश्चन नंबर चार का सही जवाब क्या होगा? चलिए वाराणसी होगा, क्या बात है, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। देखिए वाराणसी नहीं होगा। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित के शहर में राजकीय कला एवं शिल्प महाविद्यालय जो है आपका, ये उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में स्थित है। विकल्प जाएगा यहाँ पर ए नंबर के साथ, वाराणसी नहीं, विकल्प नंबर आपका ए नंबर होगा, ठीक है, ए नंबर राइट आंसर आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा देश उत्तर प्रदेश राज्य के एक साथ एक अंतरराष्ट्रीय सीमा साझा करता है? देखिए यूपी gk का हम आपको यहाँ पर अगर डेली करेंगे टेस्ट तो गारंटी देते हैं यूपी gk भी आपका बहुत अच्छा हो जाएगा। देखिए यहाँ पर जवाब देना है, कुछ प्रश्न हो सकता है गलत होंगे लेकिन कोई बात नहीं, बहुत सारे प्रश्न इसमें आपको आ भी रहे होंगे। जब डेली कराएंगे तो तब मालूम चलेगा कौन से प्रश्न आए कौन से नहीं आए। और यहाँ पर देखिए जवाब आ चुका है, पांच नंबर का क्या होगा? नेपाल होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, नेपाल होगा राइट आंसर, विकल्प नंबर बी होगा। उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला इस राज्य के अन्य जिलों से घिरा हुआ है, यानी किसी भी अन्य राज्य या देश के साथ सीमा साझा नहीं करता है? कौन सा नहीं करता ये बताना है। सहारनपुर, देवरिया, हरदोई, ललितपुर।
देखिए क्वेश्चन नंबर छह में आपको जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला इस राज्य के अन्य जिलों से घिरा हुआ है, यानी किसी भी अन्य राज्य या देश के साथ सीमा साझा नहीं करता है, तो कौन सा नहीं करता है? ये आपका होगा हरदोई होगा। इसके पूर्व में क्या है? सीतापुर है। पश्चिम में क्या है? फर्रुखाबाद है। उत्तर में क्या है? लखीमपुर खीरी। दक्षिण में आपका लखनऊ उन्नाव है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हरदोई होगा, विकल्प नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश के निम्न में से कौन से जिले की सीमा मध्य प्रदेश के साथ साझा नहीं करती है? देखिए मध्य प्रदेश के, देखिए मध्य प्रदेश जो आपका मान लीजिए राज्य है, मध्य प्रदेश राज्य में उत्तर प्रदेश के सबसे ज्यादा ग्यारह जिले, सबसे ज्यादा ग्यारह जिलों जिलों की सीमा जो है साझा होती है। याद रखिएगा ग्यारह जिले, ग्यारह जिले आपके कौन कौन से हैं? बांदा है, चित्रकूट है, महोबा है, झांसी है, ललितपुर है, आगरा है, इटावा है, मिर्जापुर है, प्रयागराज है, जालौन है, ठीक है। इस तरीके से सोनभद्र भी है। इस तरीके से टोटल आपके 11 जिले हैं जो मध्य प्रदेश के साथ अधिक मतलब सबसे ज्यादा सीमा साझा करते हैं। याद रखिएगा, इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो यहाँ पर आपका अलीगढ़ हो जाएगा। इलाहाबाद नहीं, इलाहाबाद होता है, देखिए इलाहाबाद, जालौन, ठीक है ना, ग्यारह जिले हैं, याद रखिएगा। इलाहाबाद, जालौन, मिर्जापुर, आगरा, इटावा, बांदा, चित्रकूट, ललितपुर, झांसी, ठीक है ना, सोनभद्र, जौनपुर, जालौन, ये कुल मिला के आपके ग्यारह जिले हैं। ग्यारह जिले हैं जो कि आपके उत्तर प्रदेश के ग्यारह जिले मध्य प्रदेश से सबसे ज्यादा साझा करते हैं। याद रखिएगा ग्यारह जिले। अगला प्रश्न है हमारा, देखिए जवाब देना है ग्यारह नंबर, आठ नंबर का जवाब देना है। उत्तर प्रदेश की भौगोलिक सीमा सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करती है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इनमें शामिल नहीं है? उत्तर प्रदेश की भौगोलिक सीमा सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करती है, इनमें से कौन सा राज्य इनमें से शामिल नहीं है, ये पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश की जो भौगोलिक सीमा है टोटल आपके, टोटल आपके आठ राज्यों से है और एक आपका है केंद्र शासित प्रदेश है, एक आपका केंद्र शासित प्रदेश आपका दिल्ली है, है ना। तो उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें कि कितनी राज्यों से इसकी सीमा साझा होती है तो टोटल कुल हो जाएंगे नौ, लेकिन राज्यों में से अगर आप बात करेंगे तो राज्य आपके होंगे आठ और आपका एक होगा केंद्र शासित प्रदेश। कौन कौन से आपके हैं याद रखिएगा, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, है ना, दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, ये आपके हैं, याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए राइट आंसर क्या होगा, आठ नंबर का क्या होगा, उड़ीसा होगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब है, उड़ीसा होगा। उत्तर प्रदेश में कुल कितने जिले हैं? देखिए विधान भवन रक्षक का पूछा हुआ है प्रीवियस ईयर, तो टोटल जिले कितने? पचहत्तर जिले हैं। विकल्प जाएगा यहाँ पर बी नंबर के साथ। सिंपल प्रश्न था ये, आसान था। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा अन्य कितने राज्यों को स्पर्श करती है? अब बताइए इसका आंसर क्या होगा। राज्यों को पूछा गया है, कितने राज्यों को स्पर्श करती है, जवाब देना है क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर क्या होगा।
हाँ बिल्कुल सही जवाब है पूजा साहू और प्रियंका, बिल्कुल। और देखिए यहाँ पर काफी लोगों को कहना था कि देखिए पीडीएफ के लिए समस्या है, तो पीडीएफ हम आपको भेज देंगे। Manoj study centre Telegram channel है, उसके उस पर आप सर्च करिएगा। टेलीग्राम अगर आप यूज करते होंगे, चलाते होंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। टेलीग्राम पे Manoj Study Centre सर्च करिएगा, वहाँ पे हम पीडीओ पीडीएफ जितनी भी होंगी सारी पीडीएफ वहीं पे हम प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। Manoj Study Centre सर्च कर लीजिएगा, आ जाएगा, वहीं पे आपकी सारी पीडीएफ मिल जाएगी। इसके पहले जो हमने योजनाओं संबंधित अभी बहुत सारी योजनाएं अभी और भी करानी है, तो सारा एक वीडियो एक और बनाएंगे योजनाओं संबंधित, उसकी पीडीएफ वगैरह सब वहीं पर आपको मिल जाएगा। चलिए दस नंबर का देखिए जवाब देना है। हाँ सर आज योजना की पीडीएफ, हाँ बिल्कुल, मनोज Manoj Study Centre देखिए सर्च करिएगा टेलीग्राम में, वहीं पर हम सारी पीडीएफ वहां पर अपलोड कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर राइट आंसर बताइए क्या होगा। दस नंबर का देखिए जवाब बताइए क्या होगा। आठ, हाँ बिल्कुल सही है, आठ होगा, बिल्कुल राइट आंसर है। अगला प्रश्न हमारा, उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश राज्य की सीमाएं कितने राज्यों के साथ लगी हुई है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है, ग्यारह नंबर का जवाब देना है, तो वही है आठ राज्यों से लगा हुआ है, बिल्कुल आठ सी नंबर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में सबसे कम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है? सबसे कम बताना है क्षेत्रफल वाला। अभी देखिए ढाई सौ तीन सौ लगभग प्रश्न है हमारे पास प्रीवियस ईयर के, जो अब तक यूपी ट्रिपल एस सी में पूछे गए, वो कराने के बाद फिर हम आपको और अच्छे अच्छे प्रश्नों को करवाएंगे। पहले प्रीवियस ईयर करिए, उसके बाद फिर लेटेस्ट प्रश्नों को कवर करेंगे। बारह नंबर का देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? हाँ तो पीडीएफ टेलीग्राम पे मिल जाएगा, ठीक है, टेलीग्राम पे हम डाल देंगे। उत्तर प्रदेश में सबसे कम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है? बारह नंबर का देखिए जवाब दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? संत रविदास नगर। यहां पर बिल्कुल सही जवाब आ चुका है, बारह नंबर का डी नंबर होगा, संत रविदास नगर, डी नंबर बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश राज्य का भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान है? क्वेश्चन नंबर देखिए तेरह नंबर का जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश राज्य का भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान है? यहाँ पर बताना है, तेरह नंबर का जवाब क्या होगा? तो यहाँ पर विकल्प आपका होगा, बताइए राइट आंसर क्या होगा? हाँ बिल्कुल, यहाँ पर देखिए बिल्कुल सही जवाब था, संत रविदास नगर होगा। अब यहाँ पर बताइए, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम बात करते हैं तो पहला तो आपका राजस्थान आता है, है ना, उसके बाद आपका आता है दूसरे नंबर पे आता है मध्य प्रदेश आता है। पहले नंबर पे कौन सा है? राजस्थान है। दूसरे नंबर पे आपका मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, ठीक है ना। तीसरे नंबर पे आपका आता है महाराष्ट्र है। तीसरे नंबर पे कौन सा है? महाराष्ट्र है। अब बच्चा कौन सा? उत्तर प्रदेश चौथे नंबर पे होगा, नहीं तीसरे नंबर पे नहीं, तीसरे नंबर पे महाराष्ट्र आता है, ठीक है ना। देखिए तीसरे नंबर पे महाराष्ट्र है, चौथे नंबर पे आपका उत्तर प्रदेश होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर याद रखिएगा, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। दूसरे नंबर पे भी पूछ सकता है, पहले नंबर में पूछ सकता है, इस तरीके से आपका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, देखिए यहाँ पर आपको बताना है, यहाँ पर देखिए पूछा गया है सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को सुमेलित करिए और यहाँ पर दिए गए आपके दिए गए हैं, इनको मिलान करना है। हिमालय की चोटियाँ हैं और दूसरी तरफ आपके राज्य दिए गए हैं। हिमालय चोटियों की अगर हम बात करते हैं तो नंगा पर्वत है, नंदा देवी है, कंचनजंगा है। और यहाँ पर राज्यों में आपको बताना है कि कौन सा पर्वत जो है कहाँ पर कौन से राज्य में है। यहाँ पर आपको जवाब देना है, राइट आंसर नंबर जवाब देना है और राइट आंसर बताना है क्या होगा। चौदह नंबर के देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए नंगा पर्वत आपका जम्मू कश्मीर में है। नंगा पर्वत कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में है ना। नंदा देवी की बात करते हैं तो ये तो उत्तराखंड में। कंचनजंगा कहाँ है? सिक्किम में। देख लीजिए विकल्प कहाँ पर है, तो आप कहेंगे विकल्प तो मैच करेगा वन थ्री टू, विकल्प जाएगा बी नंबर के साथ। चौदह नंबर का बी नंबर राइट आंसर आपका हो जाएगा। भारत में कौन सा राज्य सबसे अधिक पड़ोसी राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करता है? अब देखिए सबसे अधिक पड़ोसी राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करता है कौन सा राज्य? भारत में कौन सा राज्य है जो सबसे अधिक? अब यहाँ पर तो ये तो गलत नहीं होना चाहिए, है ना। सिंपल प्रश्न है, अभी हमने बताया था ना उत्तर प्रदेश है, आठ राज्य हैं और एक केंद्र शासित प्रदेश है, तो कुल आपके एक तरीके से नौ है टोटल, है ना, नौ है राज्य और केंद्र शासित मिलाकर। लेकिन यहाँ पर तो सबसे अधिक तो इसी का है, ए नंबर हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश दिवस निम्नलिखित में से किस तारीख को मनाया जाता है? ये देखिए लोअर एग्जाम का पूछा हुआ प्रश्न है, यहाँ पर आपको बताना है। तो देखिए 24 जनवरी 1950 को संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश रखा गया। तो कब रखा गया? 24 जनवरी 1950 को। तो इसका मतलब 24 जनवरी को ही हम लोग क्या मनाते हैं? उत्तर प्रदेश दिवस मनाते हैं। राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है ना। तो 2018 में मुख्यमंत्री योगी जी ने 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस मनाने की घोषणा की थी, 2018 में की थी। अब मान लो ये भी पूछ लिया जाए कि इसकी घोषणा कब की, किसने की, तो किसने की थी? योगी आदित्यनाथ जी ने की। कब की? 2018 में की। तो इससे एक प्रश्न आपका और भी बन सकता है। अगला प्रश्न है हमारा, हाँ सत्रह नंबर, हाँ बिल्कुल सही जवाब था। उत्तर प्रदेश को पहले संयुक्त प्रांत के रूप में जाना जाता था, इसे किस वर्ष उत्तर प्रदेश का नाम दिया गया? अब देखो वही प्रश्न अभी इसके पहले हमने बताया था, क्या बताया था कि 24 जनवरी 1950 को, 24 जनवरी 1950 को क्या हुआ था, आपका नाम मतलब यहाँ पर बदल दिया गया है ना, 1950। अभी इसके पहले चर्चा किया था, वही प्रश्न देखिए घुमा के फिर से पूछा गया है, विकल्प जाएगा सी नंबर के साथ। विकल्प क्या होगा यहाँ पर? 1950। तो पहले संयुक्त प्रांत हुआ करता था, उसका नाम कब बदला था? 24 जनवरी 1950। उसके बाद से उत्तर प्रदेश पड़ गया आपका। संयुक्त प्रांत से उत्तर प्रदेश के रूप में नाम बदलने के बाद उत्तर प्रदेश का पहला राज्यपाल कौन था? अब देखिए नाम जब बदला गया तो उस समय पहला राज्यपाल कौन था? ये देखिए दो विकल्प आपके ये दिए गए हैं, नाम पढ़ लीजिए अच्छे से।
वराहगिरी वेंकटगिरी और होरम सजी फिरोज शाह मोदी, है ना। तो यहाँ पर पहला राज्यपाल पूछा गया, जैसे ही उत्तर प्रदेश नाम हुआ, ठीक है ना, संयुक्त प्रांत से उत्तर प्रदेश के रूप में नाम बदलने के बाद जैसे नाम चेंज हो जाता है तो पहला राज्यपाल कौन था? विश्वनाथ दास, अकबर अली खान, है ना। तो ये आपके विकल्प दिए गए हैं, यहाँ पर आपको बताना है राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों याद रखिएगा इसका सही जवाब होगा होरम सजी फिरोज शाह मोदी, ठीक है ना। विकल्प जाएगा यहाँ पर बी नंबर के साथ, विकल्प यहाँ पर जाएगा बी नंबर के साथ। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? चकबंदी लेखपाल में पूछा गया था। तारकेश्वरी सिन्हा, सुचेता कृपलानी। पहली मुख्यमंत्री कौन थी ये पूछा गया है, तो पहली कौन थी? यहाँ पर आपकी सुचेता कृपलानी थी, एक आपकी मायावती है ना, दूसरी। तो देखिए ये प्रश्न कई बार पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में जो महिला मुख्यमंत्री रही हैं वो कितनी संख्या उनकी थी, तो उनकी संख्या सिर्फ दो ही है, एक तो पहली ये थी, इसके बाद मायावती भी है। तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा विकल्प नंबर बी नंबर हो जाएगा, ठीक है ना, बी नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी कौन सा है? यहाँ पर देखिए राज्य पक्षी बताना है, मोर, सारस, तोता और कोयल, ये आपके विकल्प दिए गए हैं और आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। तो उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी कौन सा, इससे सिंपल प्रश्न क्या हो सकता है? देखिए अपने यूपी का राज्य पक्षी, राजकीय पशु, राजकीय वृक्ष, ये सब चीजें तो पता होना चाहिए, है ना। सारस है, विकल्प नंबर जाएगा यहाँ पर बी नंबर के साथ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। निम्न में से किसने उत्तर प्रदेश राज्य के राज्यपाल का पदभार कभी नहीं संभाला? अब आपको बताना है कि ये जो ऑप्शन आपके दिए गए हैं इनमें से उनका नाम बताना है जो कभी राज्यपाल ही नहीं रहे हैं। 21 नंबर में बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर जो आपके एचपी मोदी हैं, ये तो आपके राज्यपाल आपके रहे हैं, है ना, एचपी यानी होरम सजीव फिरोज शाह मोदी, ये तो आपके रहे हैं। कन्हैया लाल मणिक लाल मुंशी, ये भी रहे हैं आपके राज्यपाल यूपी के। श्री बुरगुल्ला रामकृष्ण राव, ये भी रहे हैं। लेकिन श्री चंद्र भानु गुप्ता जो पहला विकल्प आपका दिया गया है ये आपके नहीं थे, है ना, ये आपके नहीं थे। तो इसका मतलब यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पर विकल्प नंबर जाएगा आपका ए नंबर के साथ। अब हम कहेंगे कि वर्तमान राज्यपाल बताइए उत्तर प्रदेश के इस समय वर्तमान राज्यपाल कौन है। वर्तमान राज्यपाल की अगर हम बात करते हैं तो वर्तमान राज्यपाल सभी को पता होगा, इस समय वर्तमान राज्यपाल कौन है? राज्यपाल हैं श्रीमती आनंदीबेन पटेल, है ना, आनंदीबेन पटेल है इस समय। हाँ आनंदीबेन पटेल है, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश राज्य में उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया? अब देखिए उत्तर प्रदेश में दो ही राज राजकीय भाषा है, एक तो हिंदी हो गया, दूसरा आपका उर्दू है। तो यहाँ पर पूछा गया उर्दू को, अच्छा उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा।
हिंदी और यहाँ पर आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया गया ना, दूसरी कौन सी थी आपकी? उर्दू है। तो पहला तो हिंदी है, दूसरा उर्दू। तो उर्दू कब अपनाया गया ये आपको बताना है बाईस नंबर का। हाँ बिल्कुल सही जवाब है उन्नीस सौ नवासी। देखिए डेट वगैरह अगर आप याद रखेंगे तो बहुत अच्छी चीज़ रहेगी और इससे आपके प्रश्न बिल्कुल सही हो जाएंगे। ये वीडियो परीक्षा का प्रश्न था, ये भी देखिए वीडियो परीक्षा का है प्रीवियस ईयर। उत्तर प्रदेश राज्य में निम्न में से किस लोकायुक्त का कार्यकाल सर्वाधिक रहा है? अब देखिए यहाँ पर बताना है किस लोकायुक्त का कार्यकाल जो था सबसे अधिक रहा है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर आपका सबसे अधिक है ना, लगभग मान लीजिए दस साल के आसपास है ना, दस साल के आसपास कार्यकाल रहा है, ठीक है। दो हज़ार छह से लेकर दो हज़ार सोलह तक रहे थे। कौन थे वो आपके थे? न्यायमूर्ति एन के मेहरोत्रा, ठीक है ना, एन के मेहरोत्रा। इनका जो कार्यकाल था आपका सोलह मार्च दो हज़ार छह से, सोलह मार्च दो हज़ार छह से, दो हज़ार छह से इनका स्टार्ट हुआ था और ये जनवरी यानी तीस जनवरी दो हज़ार सोलह तक रहे थे, तीस जनवरी दो हज़ार सोलह तक रहे थे। सबसे लंबा कार्यकाल था न्यायमूर्ति एन के मेहरोत्रा। ये भी वीडियो परीक्षा का प्रीवियस प्रीवियस ईयर प्रश्न है आपका। चलिए चौबीस नंबर है आपका, निम्नलिखित में से कौन कभी भी उत्तर प्रदेश का राज्यपाल नहीं रहा है? अब बताइए कि यहाँ पर इनमें से कौन सा आ, मतलब राज्यपाल नहीं रहा है। चौबीस नंबर का आपको जवाब देना है। तो मोतीलाल बोहरा, वीवी गिरी और रोमेश भंडारी ये तो राज्यपाल रहे हैं। एन डी तिवारी क्या थे? उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के क्या थे? भूतपूर्व मुख्यमंत्री थे एन डी तिवारी, है ना। तो ये राज्यपाल थोड़ो थे, तो बाकी आपके विकल्प थे सही, यही वाला नहीं था। ये नंबर हो जाएगा राइट आंसर। राम नाईक ने वर्ष उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में कब शपथ लिया था? पच्चीस नंबर का देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए जब आपकी सरकार यहाँ पर 2000 राम नाईक, हाँ सपा की सरकार थी, अखिलेश अखिलेश यादव मुख्यमंत्री थे ना, तभी तो आपके राज्यपाल थे, है ना। राज्यपाल, हालांकि अखिलेश की सरकार 12 से 17 तक थी, 2012 से 2017 तक, लेकिन राम नाईक ने जो कार्यभार संभाला था राज्यपाल का, वो कब संभाला था? 2014 को, है ना, 2014 को। विकल्प नंबर जाएगा यहाँ पर ए नंबर के साथ। 25 नंबर का डी नहीं, 2014 में 22 जुलाई, 22 जुलाई 2014, ठीक है, 2014 होगा, ठीक है। 25 नंबर का आपका आंसर क्या? देखिए एक चीज और याद रखिएगा, राज्यपाल जब भी बनाए जाते हैं, जिस राज्य के निवासी होते हैं उस राज्य में कभी भी वो राज्यपाल नहीं बन सकते हैं, ये नियम है, याद रखिएगा। कभी भी राज्यपाल मान लीजिए उत्तर प्रदेश के है ना, तो उत्तर प्रदेश का राज्यपाल उत्तर प्रदेश का निवासी नहीं होगा, याद रखिएगा हमेशा, बिल्कुल जिस राज्य के निवासी होते उस राज्य का राज्यपाल कभी नहीं बन सकते हैं। अगला प्रश्न बताइए, उत्तर प्रदेश राज्य कब अस्तित्व में आया था?
उत्तर प्रदेश राज्य कब अस्तित्व में आया था? यहाँ पर देखिए 26 नंबर का जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर कब अस्तित्व में आया था, तो ये आप बताइए कब अस्तित्व में। चलिए यहाँ पर देखिए 1 अप्रैल 1937 को, ठीक है ना, 1 अप्रैल 1937 को उत्तर प्रदेश राज्य कब अस्तित्व में आया था? 1 अप्रैल 1937 को आया था, ठीक है, 1 अप्रैल। और 24 जनवरी को प्रतिवर्ष को उत्तर प्रदेश दिवस मनाया जाता है, क्योंकि 1950 में इसका नाम बदल गया था, लेकिन अस्तित्व में कब आया था? वो आया था 1 अप्रैल 1937 में ही। आना और फिर नाम बदलना वो अलग बात होती है। अस्तित्व आया लेकिन नाम कब बदला था? 1950 में बदला था, 24 जनवरी 1950 को बदला था। इस चीज को विशेष ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से कौन सा उत्तर प्रदेश में एक जिला नहीं है? अब देखिए इससे आसान प्रश्न क्या हो सकता है? अमेठी, देहरादून, बस्ती, मेरठ, यूपी में रहते हैं तो इतना तो पता ही होगा। देहरादून, देहरादून यहाँ पर लिखा हुआ है, देहरादून क्या हो सकता है बताइए? देहरादून थोड़ा होगा, 75 जिले हैं, है ना, 75 जिले हैं, जबकि उत्तराखंड देहरादून है ना, ये तो उत्तराखंड की राजधानी है देहरादून, तो ये थोड़ा होगा, तो यहाँ पर आपका सी नंबर हो जाएगा। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी भाषा उत्तर प्रदेश की दो राजभाषाओं में से एक है? 28 नंबर का देखिए आपको बताना है। तो उत्तर प्रदेश की प्रथम राजभाषा कौन सी है? हिंदी है। प्रथम राजभाषा आपकी कौन सी है? हिंदी है। प्रथम आपकी हिंदी है, ठीक है। दूसरी आपकी उर्दू है, दूसरी आपकी क्या है? उर्दू है, और जो कि उन्नीस सौ नवासी में अपनाया गया था। ये कब अपनाया गया था? अभी इसके पहले करवाया था उन्नीस सौ नवासी में। तो यहाँ पर दो राजभाषाओं में से एक है, तो ये तो उर्दू ही होगा। 28 नंबर का क्या होगा? ए नंबर होगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब दिया गया, ए नंबर हो जाएगा। दिए गए विकल्पों में से गलत जिला मुख्यालय वाली जोड़ी का चयन हमें करना है। ये वीडियो परीक्षा का <clears throat> प्रीवियस ईयर प्रश्न है। देखिए अभी हमने आपको बताया था हमारे पास 300 प्लस अभी तक प्रश्न है प्रीवियस ईयर जो अभी तक पूछे गए हैं। ये कंप्लीट कराने के बाद फिर हम आपको नए नए प्रश्नों को कवर करवाएंगे, ठीक है ना। पहले प्रीवियस ईयर करवाएंगे, उसके बाद नए प्रश्नों को। चलिए यहाँ पर बताइए 29 नंबर का जवाब दीजिए क्या होगा। दिए गए विकल्पों में से गलत जिला मुख्यालय वाली जोड़ी का चयन करना है। 29 नंबर का जवाब क्या होगा? तो देखिए अमेठी, अमेठी वाला तो गौरीगंज है, है ना, अमेठी गौरीगंज तो सही लिखा हुआ है, गलत बताना है, गलत बताना है। सोनभद्र का ये भी सही है, कौशाम्बी का मंझनपुर है, वैशाली नहीं है, क्या है? मंझनपुर है। यहाँ पर लिख देते हैं मंझनपुर, ठीक है ना, मंझनपुर है, मंझनपुर है, ठीक है ना, मंझनपुर है। तो इसलिए विकल्प नंबर यहाँ पर कौन सा है? डी नंबर आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश का प्रथम राज्यपाल इनमें से कौन सा था? देखिए स्वतंत्रता जब हो, होती है, स्वतंत्रता कब हुआ? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को अपना देश आजाद हो जाता है, है ना। तो यहाँ पर बोला गया है उत्तर प्रदेश का प्रथम राज्यपाल इनमें से कौन था?
चलिए यहाँ पर देखिए तीस नंबर का बी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब है, सरोजनी नायडू होगा, महिला, बिल्कुल सही है। हाँ बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है, बिल्कुल होगा तीस नंबर का बी। हाँ बिल्कुल सभी लोगों का सही जवाब आया हुआ है, बिल्कुल राइट आंसर है। तो फिर आपको रखते हैं, फिर शाम को मिलते हैं, शाम को साढ़े सात बजे ग्राम प्रवेश, ग्राम परिवेश की क्लास में, और आठ बजे आपकी जी के जी एस की। चलिए धन्यवाद आप सभी का जो लोग बाद में जुड़े थे, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।